हेलो दोस्तों, welcome to my channel Shiv Shankar chef channel में आपका स्वागत है। मैं आप लोगों के बीच लेके आया हूँ न्यू रेसिपी मैसूर मसाला डोसा। हाँ फ्रेंड, आज हम बनाएंगे मैसूर मसाला डोसा, जिसके लिए देखिए मैंने दाल और टू टाइप्स राइस हमने ले लिए हैं, बॉइल्ड राइस और कच्चा राइस। और ये देखिए उड़द दाल, जिसको हम माटी दाल भी बोलते हैं। अब हम इसको क्या करेंगे, मिनिमम एक घंटा डेढ़ घंटा जैसे पानी में भिगो के रखने के बाद इसको हम मिक्सर में तीनों को मिक्स करके पिसाई करेंगे। तो ये इस टाइप का घोल आपका तैयारी हो जाएगा, जिसमें हम नमक मिला लेंगे। और उसका साथ कोकोनट चटनी और टमाटो का red chutney और टमाटो कीमा किया हुआ और कैप्सिकम और डोसा का मसाला हमने डोसा रोल में आपको बनाना कैसे है वो दिखला दिखला चुके हैं, आप लोग वो वीडियो जाके देख लें। और उसका साथ ऑनियन कीमा किया हुआ और कैरेट ग्रेट किया हुआ, मतलब हमको पहले ले लेना है। तो आप लोगों ने फ्रेंड देखा हमको मैसूर मसाला डोसा बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए। तो मैं आप लोगों को यही बतलाना चाहता हूँ, जो वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि जब आप वीडियो के स्किप कर देंगे तो आप सोचेंगे हमने तो सीख लिए, लेकिन नहीं, अभी बहुत कुछ बाकी है। तो ये देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हम डोसा कैसे घुला घुमाते हैं, मतलब बनाते कैसे हैं। तो ये देखिए हमने स्टील का बॉल, छोटा सा बॉल में लेके घोल ऑलरेडी तवा पे हमने डाल रखे हैं, जो आयरन का तवा है, और ऐसे गोल गोल हम घुमा लेते हैं। देखिए कितना बड़ा डोसा और कितना अच्छा बना है। हाँ फ्रेंड, आप लोग घर पे नॉन स्टिक फ्राई पैन में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मतलब नॉन स्टिक तवा पे मार्केट में मिल ही जाता है आसानी से। तो इसका ऊपर ये हम देखिए रिफाइंड ऑयल हमने ऐड किए हैं। तो फ्रेंड, आप लोगों के बीच बहुत ही सुपर और बहुत ही टेस्टी डोसा बनके आने वाला है, मैसूर मसाला डोसा। तो हमने सबसे पहले ऑनियन क्यों डाले हैं, क्योंकि ऑनियन कच्चा रहता है तो उसका महक ना लगे। और देखिए मैंने जो red chutney, जो टमाटो चटनी जिसको हम बोलते हैं, बनाए हैं, इसका भी मैं रेसिपी लेके आऊँगा आप लोगों के लिए, आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो इससे पहले हमने इसको क्या करते हैं, डोसा पे अच्छा तरीका से मतलब लगा देते हैं, मतलब लेप लेते हैं जिसको बोलते हैं, अच्छा तरीका से लगा लिए। अब इसका ऊपर हम क्या करेंगे, कोकोनट चटनी, मतलब नारियल का जो चटनी बनाते हैं उसको हम अच्छा तरीका से ऐड कर लेते हैं और उसको भी पूरा डोसा में अच्छा तरीका से लगा देते हैं। अब देखिए फ्रेंड, हम इसका ऊपर कीमा किया हुआ टमाटो मतलब टमाटर हम ऐड कर लिए और ग्रीन कैप्सिकम कीमा किया हुआ मतलब चॉपिंग किया हुआ छोटा छोटा सा वो भी ऐड कर लिए। अब इसका ऊपर कैरेट मतलब गाजर ग्रेट किया हुआ वो भी हमने ऐड कर लिए। तो आप लोगों ने देखा मैसूर मसाला मस, डोसा बनाने के लिए हमने डोसा मसाला के भी थोड़ा सा इस्तेमाल किए हैं। अब क्या ऐड करने वाले हैं फ्रेंड, सोचिए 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 मैं क्या ऐड करने वाला हूँ। कोरिएंडर लीव्स, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा, मतलब फ्लेवर भी ऐसा ही आएगा क्योंकि सीजनल है और सेंट भी बहुत अच्छा लेके आता है। तो आप लोग ने ज़रूर इस डोसा को घर पे बनाएं और ट्राई करें। ये देखिए मैं बहुत ही नज़दीकी से आपको दिखलाया हूँ क्या क्या यूज करता हूँ। और थोड़ा सा और कुछ ऐड कर लेते हैं जो है बटर, वो तो और भी बहुत टेस्टी लेके आने वाला है आप लोगों को डोसा में। घर पे बनाना ना भूले, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हाँ फ्रेंड, मैं आप लोगों के बीच डोसा बनाना और मैसूर मसाला डोसा का रेसिपी मैंने दिखलाया हूँ और कितना आसानी से उठ गया, जो हमने sambar और चटनी, red chutney और कोकोनट चटनी के साथ सर्विंग करते हैं। तो आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, कमेंट ज़रूर करें। Thank.